हेलो एवरीबॉन वेलकम बैक टू मेरे चैनल कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे अपना धेड़ सारा ख्याल रख रहे होंगे साथ में अपनों का भी ख्याल रख रहे होंगे और ये वीडियो है 28 तरीका 28 अक्टूबर का और सफसफाई चल मतलब दिवारी तक का भी मैंने इंक्लूड किया है दिवारी तक का वीडियो है मेरा दो तिन दिन का है व्लॉग आज मेरा और वैसे भी मैं बहुत जादा वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहे हूं तो दो तिन दिन का वीडियो बनता है तब जाके मैं अपलोड कर पाती हू और बहुत सारा काम है बीजी हूँ तो इस वज़े से जो वīडियो बने हैं तो उसको भी ऐडियर नहीं कर पा रही हूँ तो इस वज़े से मेरी विडियो थोड़ा से लेट ही जा रहे हैं और मेरा इंट्रेस्ट भी कम है थोड़ा भी व्लॉगिंग में इतना ज्यादा मेरा इंट्रेस्ट भी नहीं है तो जिसका में इंट्रेस्ट कम होता है तो आपको फिर उसको करने में थोड़ा सा आलस लगता है तो वही रीजन है कि मैं इतना ज्यादा ध्यान भी नहीं दे पा क्या है क्या नहीं या फिर कहीं जाएंगे तो रहेगा कि हां मैं ऐसे जगह पर रहते थे मतलब एक याद तो आप समझ लो कि मेमरी सेव हो जाती है यूटूब पे तो वह भी एक रिजन है तो इसलिए भी मैं वीडियो बनाती हूं कि चलो ठीक है वैसा है इससे पहले जो जास्ति के जितने भी डब्बे हैं तो सारे धूल चुके हैं और बस उसे जचाने का काम है उसे जमाने का काम है तो वही मैं कर रही हूं यहां पे और घर कैसा भी हो एक बार साफ सुत्रा होने के बाद में अच्छा ही लगता है जैसे भी जगह पर रह रह रहे हो तो दिवा में पिर महमान का आना जाना और इस सारी चीजheld भी होती हैं जो कि मैं शेयर नहीं करती मेल तो इसलिए भी मुझे टाइम नहीं मिल बाता है कि मैं विडियो एड़ियर कर भूत मेरा कहीं जाना हो जाता या फिर म्मझेड़ से चीजäll रही है तो इसलिए थोड़ा बहुत तो देफो फरक पड़ता ही है साफसफाई से तो यहां पे तरह भरतन में लगा दूँगी और उसके बाद में फाइनल लुक कर दिखाते हूं की चंड का फाइनल लुक तो क्या भी दिखेंगा लेकिन जू जैसा है वैसा तो दिखेंगा ही साफसवाई भले ही वीडियो में इतना समझ में ना आए पर ऐसे मतलब सामने से अच्छा लगता है जहां भी आप रहते हो अगर साफसवाई कर लेते हो तो आपको पता लेता है कि हाँ यह सारी चीजे साफ सुतरी हैं क्लीन हैं वीडियो में वो चीजे उतनी किलियर नहीं दे ना तो वैसे आपका मेंमत भी दिखता है अगर घर अच्छा रहता है नाbirds थोड़ा बहुत में Lambsoft करतें तुछ अच्छा दिखता है् वह भी मतलब आपका थोड़ा बहुत मेंनां भी रंग लाता है लेकिन घर तो आप एक दम मतलब क्या बोलू टूट टूट के मेनद कर लोगा फिर भी ओ दिखता नहीं है तो ऐसा वाला हाल है पर ठीक है अपने को पता होता है कि हाँ भी सारी चीजे क्लीन है यह है फाइनल लुक मेरे कीचन का मैंने एक एक चीज अपने हाथों से धोई है चमकाया है उसके बाद मैंने अरैंज किया है और यहाँ पर क्या है कि यह उपन कीटेंट तो फिर चीजें जादा गंदी होती है जो भी समान आपको उपर रहता है वो लेने में उस इस साव से मैंने इस बार इसे डबों को और यह नेक्स दे का क्लिप यानि धंतिरस्क दिन का क्लिप करने और मैंने उठने के साथ में ही इडली बना लिया था मतलब भीगो के रखा था मैंने सूजी का अड़ी है ये और थोड़ा बहुत जो बाहर से बैटल लाते है न तो भी बचा हुआ था तो वो मिला केहिं मैंने बना लिया था इडली कि छलू मैं इसको fry कर दूँगी क्योंकि इडली हमारे खर में कम पसंद की जाती है और ऐसे fry कर दो तो सब को पसंद आता है तो इसलिए मैं इसे कट कर रही है फ्राइ करने के लिए और हमारे यहां धंतेरस नहीं मनाया जाता क्योंकि मेरे ससुर जी की डेथ हो गई थी धंतेरस के दिन ही तो इसी वज़े से हमारे यहां कोई भी नया काम नहीं होता है धंतेरस के दिना ऐसे पूजा पाट भी हम लोग नहीं करते हैं तो यह मैंने सारे हिडली को कट कर लिया है और इसमें सारे मसाले में आड़ करूंगी आप देखी रहे हैं यहां पर धनिया मतलब हल्दी जो भी आपका है और यह मैगी का मैजिक मसाला डाल दिया एक शेशे पैक नमक डाल देंगे और उसके बाद में यह डाल रही हूं मैं चीनी का पावडर और इसे अच्छे से मिक्स कर दोंगी मिक्स करने के बाद में पाच मड़ के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे और उसके मिक्स करके इसे रख दे कम से कम पाänge स्ट या दसमेड के लिए जैसे आप पैस टाइम हो आप रख सकते हो पर मैंने पांच मेड ही छोड़ा था 逼ूद्प्र दिया था क्योंकि इस पर सब जो हमने मेरिनेड और रखा था इड्ली वह डाल देंगे और इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में इसमें यह ज़ों चटनी चम और टमेटो केचप दो चीज़ें आड करके इससे मिक्स कर लेंगे देखिए लगाइड केचप और आपको डालना हो डालें नि अगर आपके पर सहजवान चटनी नहीं है तो आप चटनी के बिना भी बना सकते हैं थोड़ा सा तीखापन के लिए हरी मिर्च कट करके डाल दें मतलब तड़के में तो उससे थोड़ा सा तीखापन बढ़ जाएगा या फिर मिर्ची पाउडर आप बढ़ा सकते हो पर करूंगी टोमेटो केचप डालने से टेस्ट बैलेंस हो जाता है जो हमने से हजवान चटनी डाला है और मसाले डाले है तो एकदम से चटपटा है वो तो थोड़ा सा इसमें स्वीटनेस एड होगा न तो टेस्ट को बैलेंस करेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो इसी वज़से मैं डाल रही हूं मेरे घर में ऐसे टेस्ट पसंद करते हैं इसी वज़से तो चलिए यहां पर डालके मैं अच्छी से मिक्स कर लिया है और उसके बाद में फटा-फट से मैं सबका प्लेट लगा दूँगी क्योंकि नास्ता अगर ऐसा होता ना तो सबको लगी जाती है तो यहां पर मैंने ढख दिया है और उसके बाद में सबका प्लेट में लगा दूँगी और यह है दिवाली के दिन का क्लिफ शाम का टाइम है नहां कि मैं खाना बना रही हूं और हैर्वश किया था क्योंकि पूजा करना है तो इसी वज़़से मैंने हैर्व गई हूं और उसके बाद हम करेंगे पूजा पार तो यहां पर मैं सिवई की त्यारी कर रही हूं दूद रख रही हूं एक तरफ मैंने छोले बलने रख दिया है जो कि बिना लेसन प्याज का मैं बनाओंगी और आज के दिन मैंने बहुत जादा ही काम किया था क्योंकि और पूरा दिन बहुत अच्छे से मैंने सावसफाई करी मतब दस मिट कभी मैंने रेस्ट नहीं लिया था और उसके बाद में फिन मैं शाम को नहाद होगे खाना बना रही है जो कि लेट हो गया था पर जो महूरत था मतब जो दिया जलाने का महूरत था उसके अंदर ही हमन स्टील का कुकर है तो उसका रबड जो होता है वो लूज हो चुका है तो सीटी नहीं बज रही थी तो इसलिए मैंने फिर इस तरीके से करके रखा हुआ है आटा लगा लिया है एक तरफ हमारा सेवाई बन रहा है तो मैं बनाने वाले ही सेवाई पूरी और छोले की सबजी मतलब छोले बनाने वाली हूं और यहां पर मैं पूजा का बरतन धो रही हूं मतलब सासाथ में बहुत सारा काम में कर रही हूं कि पूजा टाइम से करना भी जरूरी था तो जो पूजा का बरतन होते हैं दिया को मैंने पानी में भीवो दिया था मतलब तपेली में पानी ड सब्सक्राइब होता है बाता है यहां पर यहां पर आ गए हैं पटाके दिखाने के लिए जैसे मैंने बताए कि आज को बहुत ज्यादा ही शौक है हर फेस्टिबल बहुत ज़दा अच्छे से इंजॉय करते हैं तो यह पटाके खरद्वा के लेके आये थे अपने पपा से और वही बोल रहे थे कि ममी जल्दी करो तो आपन चले पटाके जलाने के लिए पर वही होता है कि सारा कम साथ में आ जाता है और जब बच्चे इस चा पटाके फोड़ते हैं तो दियावति कर लेंगे पूझा पट कर लेंगे उसके बाद में हम पटाके जलाएंगे उसके बावजूद भी बीच बीच में मुझे बोल रहे थे कि ममी चलो जल्दी खतम करो अपना काम चलते हैं पटाके तुम फोडने के लिए और यहां पर जै कि ऐसे हम पानी नहीं बहने दे सकते और यहां पे पटाके दिखा रहे थे आप सबको जो पांसो पजपन या पता नहीं कौन सा बम होता है तो एक्चुली मैंने कभी पटाके फोड़े नहीं मुझे इतना डर लगता है पटाको सिना मुझे बहुत ज़दा डर लगता है मैं छ तो उनको लगने का भी खत्रा रहता है तो इसलिए मैंने मना किया था कि जब मैं चलू तभी आप पटाके फोड़ना क्योंकि उनको आज बहुत सारे फोड़ने थे थोड़े बड़े फोड़ी रहे हैं पिछले आठ दिन से बट थोड़े बड़े चलता है लेकिन अगर होती हैं भुनी होती है पर इसे घी में भुनते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो इसी वज़े से घी में भुनना जरूरी होता है ताकि तेस्ट थोड़ा सा बढ़ जाए और दूद को फिर से मैंने गैस ओन कर दिया है उबल गया था दूद तो फिर मैंने काम भी कर रही हूं अईसा होता है जब सारा काम एक सांथम आ जाता है नो टो ऐसा ही होता है और ठकी तुम्हें इतनी ज काम करने की वज़व से बहुत जादा ठक गई थी पर यह थी अबीक हो जाए उसके बाद में फिर कोई काम बचाँ यह निन तो वह सोच कि मैं लगी प जैसे तैसे लटके पड़े हैं बाल मेरे यहां पर पूझा पट हो गया है हमारा पूजा का मैंने कुछ भी रेकॉडड नहीं किया क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता पूझा पर करते एस ह्पूजा हो किया और बहुत ही संतुस्ती के साथ बहुत ही संतुस्ती मिली पुझापाट करके तो ऐसे केमरे के सामने नहीं मजा आता है पुझापाट करने में कि मेरे कैसे फील हो रहे हैं कि मेरे आते सूज देखने में ऐसे भार भार सा लग रहा है और यहां पर थोड़ा बहुत काम मेरा बच गया था आगे रूम का जैसे कि मने बताया कि आगे रूम के सफाई मैंने आज ही करी थी पूरे दिन लगके और सारी चीजे मैंने धोके छत पे सुखा रखी थी मतलब सोफा कवर है और कुशन कवर है तो वो सारी चीजे थोड़ी बहुत मैंने लगाई थी जैसे मैंने बताया कि साथ साथ ही सारा काम में कर रही थी तो थोड़ा बहुत जो काम बचा था तो मैंने पूजा पाट करने के बाद में इसे सोचा कि कर लेती हूँ टाइम है अभी कुछ करना तो है नहीं खाना भी बन गया था तो इसी वज़े से फिर मैं यहाँ पर जो चीजे लगानी है मतलब कार्पिट लगाया उसके बाद में कुशन कवर लगाया क्योंकि सोफा कवर लगा ल पुपने डि कीब रिता पपकोटिका पसंनी है ले मिटा ले अप लगा कर रखो ने ईसे ल कर लगा के लगाननी प्रेविली ह Character में कल निया रखिए आज भी निया क reckन एज डिवाली है आज दिवाली राज़ 눈 डियू मिया पने मिचल बथ ओ पर दो लाद दो एक ले कर दो